हाई दोस्तों कैसे हैं आप सब एक बाद फिर से आप लोग का बहुत बहुत सवागत है दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे उल्लू के बारे में यह निकी आउल के बारे में आउल के फीचर्स के बारे में बात करेंगे और वास्तु में आउल की क्या importance है different cultures में इसको किस तरीके से देखा जाता क्योंकि सोते हैं जहां पें इसे हैं बहुत ही positive तरीके से बहुत सारे iisay negative डिखा जा सकता है तो वो जो पright जीज़ हम आज की वीडियोम बात करें गें पलस इसी के साथ ही बात करेंगे कि जो जो भी symbols होते हैं जो भी इस तरह की photos होती हैं और इस तरह की symbols होती हैं scientific किस तरीके से जो है काम करते हैं किस तरीके से हमारे mind में impact डालते हैं बहुत easy language बताऊंगा और बहुत practical बात जो है आज की वीडियो में हम बात करने वाले किस direction में आउल्लू को रखना है और किस direction में आपको नहीं रखनी है और अगर हम बात करें इंडियन वास्तू के अंदर तो इंडियन वास्तू में आउल की क्या importance है और इसके क्या क्या feature है तो इस सारी जो चीजें आज की वीडियो में बात करेंगे तो दोस्तों चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं एक जैसे cross का symbol है तो वो जो symbol है वो Christian के लिए काम करेगा वो Hindu या Muslim के लिए काम नहीं करेगा और इसी तरीके जो ओम का symbol है वो Hinduism के लिए काम करेगा जो Hindu में जो belief करता हो उसके लिए काम करेगा तो एक तो पहला जो हो गया यह चीज और दूसरा आपने बचपन में बहुत सारी बार जो आपको आपने सुना होगा कहते हुए कि हमारे दादा दादी या फिर ममी बापा कहते है कि अच्छा देखो बूरा मत देखो तो हम उस टाइम पर सोचते थे क्यार देखने से किस त पान हो गया नाक हो गया और टंग हो गई तो यह जो सारी चीजे हैं इन सब चीजों से जो है मलब जो five senses है हम चीजों को जो है observe करते हैं और चीजों को feel करते हैं चीजों को experience करते हैं तो इसी तरीके से जैसे मालिया अपने कोई भी scenery लगाई कोई भी photo लगाई जैसे कि आप अपने अपने खरेवाले, for example, अगर एपी जबदुल कलाम की फोटो लगा रही है, तो उसको देखने से आपके माइंड में किस तरीके से thoughts आएंगे, और इसी तरीके अगर आपने किसी heroine की तस्वीर लगाई है, तो उसको देखने से वो किस तरीके से आपके माइंड में thoughts वो कहीं नहीं हमारे subconscious mind पे असर डालते हैं, और हमारे जो सोचने का तरीका है, वो हमारा उसी तरीके से हो जाता है, और अगर उसको सही जोन में रखते हैं वास्तो के वाडिंग, तो वो और जादा आपके उपर पॉजिटिव इंपैक डालता है, इसलिए बोलते हैं कि कोई भी लड़ने भीड़ने वाले टाइप के जो जानवर होते हैं, उनकी तस्वीर जो आपको अपने घरों में नहीं रखनी जीए, तो यह जो चीज़ें यह इस तरीके से काम करते हैं, यह मैंने आपको बता दिया, अब हम बात करते हैं उल्लू के बारे में, तो दीखे, सबस इस तरीके से तर्की में भी जो है उसे जो है वो नेगिटीव माना जाता है, लेकिन जो वाइट उल्लू है उसको हापर पॉजिटीव माना जाता है, फिर इसी तरीके से चाइना में अगर हम बात करें फैंक्शुी में के बारे में, तो फैंक्शुी में जो है उल्लू को ए साइड से आरहा तो वो positive है left left साइड सा रहा तो negative है और right साइड सा रहा तो positive है तो इस तरीके की बहुत सारी चीजे है इसमें तो वो सारी details में नहीं जाते है मोठा मोठा हम पकड़ के हम बात करते हैं तो देखें अलू के कुछ features होते हैं कुछ symbols होते हैं जो कि आपको पता होना चाहिए, उसके जो features होते हैं, वो हमें बहुत कुछ चीज़ सिखाते हैं, जैसी कि जब वो उड़ता है, तो उसकी जो sound है, वो बिल्कुल भी नहीं आते हैं, उसके ओपर काफी research हुई, जो microphones होते हैं, बहुत ही, जो कि बिल्कुल हलकी सी भी sound को capture कर ले हुई, तो इससे यह पता चलते हैं कि अगर आप लगाते हैं, जो बी काम आप करते हैं, उसको जो बिल्कुल भी भनग लगने नहीं देता है, बहुत हम करेंगें लेकिन बिना अवास करें, इसका एक तो यह हो गया, फिर अगर हम second इसके feature की बात करें, तो जब यह शिकार क जाएगा तो 270 degree अपनी गरदन को बेंड कर देता है और अपने शिकार को बिल्गूल भनक भी नहीं लगने देता है दोस्तों बात करते हैं कि इसको आपको किस डिरेक्शन में लगाना चाहिए और किस डिरेक्शन में नहीं लगाना चाहिए तो इसको आप जाए नौर्थ इस सब्सक्रार में लगा सकते है इस जाइए जी लगा सकते हैं इसको आपको बात करते हैं तो आपको किचन में भेड journée लगाने से आँ करना चाहिए और अगर अंदर से स्के बातशेद्व ल listened तो अगर आपको अंदर से ऐसी फिलेगा रही है तो इसको आप अपने घर में नाई लगाए तो ज्यादा बढ़िया रहेगा तो इसी में अगर मैं इसकी species की बात करूँ तो 200 से लेकर के 250 तक की जो इसकी प्रजातियां पाई जाती है और कुछ को जो है वह पोजिटीब के अंदर रखा जाता है कुछ को नेगिटीब के अंदर रखा जाता है तो वह सारी चीज़े में इसी में एक बहुते इंपॉर्टेंट बात और बदाता हूं आपको की पुराने टाइम पे जो पुराने लोग को देख करके टेंपरीचर का पता लगाते तो अग यह कुछ चीजे थी दोस्तों जो कि मैंने आप लोगों को बताई है और अगर आप उससे परसनल कोई कोई कोशन पूछना चाहते हैं तो आप मुझे इस्टाग्राम पर फॉलो करके मेरे को वहाँ पर मिरेसे कोशन पूछ सकते हैं आउल के रिगार्डिंग बास्तू के रि